Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए UPSSSC PET के लिए बेहतरीन टेस्ट लेकर के आया हूं, जैसा कि आपके एग्जाम में आना है। जैसा सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग इस टेस्ट को तैयार किया गया है। तो आप सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर तैयारी कर रहे हो तो ये भैया आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और स्टार्टिंग में मैं आपसे बोल देता हूं कि यार वीडियो अगर आपको अच्छी अच्छा लगे तो 100 लाइक का टारगेट दे रहा हूं, तो कम से कम इस लाइक के टारगेट को जरूर से कंप्लीट कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में हमें भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है। बढ़िया क्वेश्चन से आसानी से बता सकते हो, जल्दी से बताएं। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा सर? नेचुरल हिस्ट्री में। नेचुरल हिस्ट्री नामक ग्रंथ जो है हमें भारत और इटली के बीच होने वाली व्यापार की जानकारी मिलती है इसमें। और इस ग्रंथ की रचना जो है वो प्लिनी ने की थी। किसने की थी? प्लिनी ने। ठीक है, तो बस पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन महमूद गजनवी के दरबार में दरबार से संबंधित था? बढ़िया क्वेश्चन से जल्दी से बताइए, आराम से आप जो है वो बता सकते हैं। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा sir? Option number D, Utbi, Firdausi, Alberuni, ये सभी के सभी जो है वो महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित थे। जबकि ये तीनों जो है वो महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित थे। और गजनवी के दरबार दरबारी उतबी ने तारीख यामिनी नामक पुस्तक भी लिखी। ठीक है, और जो महान फारसी विद्वान थे फिरदौसी, इन्होंने एक शाहनामा बहुत ही प्रख्यात पुस्तक है उसको लिखा। और अलबरूनी ने किताबें हिंद जो है वो नामक पुस्तक लिखी। ये सभी इनकी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बता दी। 20 जून 1776 को ब्लैक होल घटना निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में घटित हुई थी? आराम से आप बता सकते हो। तो सही आंसर हो जाएगा आपका सिराजुद्दौला के शासनकाल में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। 20 जून 1776 को ब्लैक होल की घटना सिराजुद्दौला के शासनकाल में घटित हुई थी। सिराजुद्दौला दस्तक के दुरुपयोग तथा कलकत्ता की किलेबंदी को लेकर अंग्रेजों से नाराज था, इसलिए उसने एक छोटे से कमरे में 146 अंग्रेजों को बंद कर दिया, जिस जिनमें जिनमें से अगले दिन सिर्फ 23 लोग ही जिंदा बचे। इसे ही क्या कहते हैं? ब्लैक होल यानी कि काल कोठरी की जो है वो घटना कहते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब किया था? तो आराम से बता सकते हो आप कब किया था। 12 मार्च 1930 को किया था। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। दांडी मार्च साबरमती आश्रम यानी कि अहमदाबाद से प्रारंभ किया था। 78 यानी कि 78 अनुयायियों के साथ जो है वो गांधी जी ने 6 अप्रैल 1930 को दांडी दांडी तट पर यानी कि नवसारी जिला जो है वो गुजरात में वहां पर पहुंच के नमक कानून तोड़कर जो है वो सभी सभी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो शुरू किया था, है ना।
महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था? देखो हर चीज को एक्सप्लेन करता हुआ चल रहा ताकि आप लोगों को एक्स्ट्रा जानकारी भी मिल सके। तो सही आंसर हो जाएगा आपका जमाली। महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य जो है वो उनके जमाता जमाली थे, जो उनकी पुत्री प्रिय दर्शना के जो है वो पति भी थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले बता दूं मैं आपको दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC PET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। आप सभी लोग जानते हैं फॉर्म आ चुके हैं और आगामी तीन सवा तीन महीने में आपका एग्जाम भी हो जाएगा। इस बुक को UPSSSC PET के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है, जो कि संपूर्ण गाइड बुक है। अगर आप जीरो से जीरो लेवल से तैयारी करना चाहते हैं तो ये बुक आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी होगी। और सिक्स सॉल्व पेपर भी दिए हुए हैं, जहां से आपको ये पता चल जाएगा कि एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चंस जो हैं वो आपके पूछे जाते हैं। अगर हम सॉल्व पेपर की बात करें तो देखो पूरा सिलेबस दिया हुआ है पहले, और अगर हम सॉल्व पेपर की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए, अगर आप सॉल्व पेपर भी देखते हो और कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो पूरा सॉल्यूशन आपका व्याख्या सहित दिया हुआ है, जहां से आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो जानने में समझने में मिलेंगी, है ना। और जब UPSSSC PET की संपूर्ण गाइड बुक, जो कि जीरो लेवल से आप तैयारी कर रहे हैं, जब तैयारी हो जाए तो देखो इनकी प्रैक्टिस सेट बुक भी आती है, जिसमें 20 प्रैक्टिस सेट जो है वो इस तरीके से डिजाइन किए गए हैं जैसा कि आपका UPSSSC PET के एग्जाम में पूछे जाता है। तो यहाँ से आप लोगों की तैयारी जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। DRISCRIPTION में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो, नहीं तो नज़दीकी बुक स्टोर से जाकर के UPSSSC PET की चक्षु प्रकाशन की बुक जो है वो परचेस कर सकते हो। जैसा भी आपको ठीक लगा, दोनों ही ऑप्शंस मैंने आपको दे दीजिए। हाँ, अगर आप परचेस करते हो DRISCRIPTION में दिए गए लिंक से तो आपको हो सकता है कि ऑनलाइन किसी ना किसी प्लेटफॉर्म पर डिस्काउंट देखने को मिल जाए। बाकी यही मैंने आपको बताना था, जो आप लोगों के लिए बेस्ट बुक थी वो मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रा-, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का कि निम्नलिखित में से राष्ट्रीय नेता poverty and un British rule of India या इन इंडिया के लेखक कौन है? आराम से बता सकते हो, कई बार आपने पढ़ा भी होगा, दादा भाई नौरोजी। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? बी डी सावरकर ने। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, जल्दी से बताएं। भारतीय राष्ट्रीय फौज का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। देखो रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग यानी कि इंडियन इंडिपेंडेंस लीग भारतीय राष्ट्रीय फौज यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी का एक अग्रदूत था। रास बिहारी बोस ने जून 1942 के बैंकॉक सम्मेलन में भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना की थी तथा 4 जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग व आज़ाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी थी। ठीक है ना।
अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का नाम क्या था? बढ़िया क्वेश्चंस। लाल कुर्ती आंदोलन, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ किसकी मदद के लिए हुआ था? जल्दी से बताएं। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा सर? देवबास देवदासियों के लिए। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। भूगोल के क्वेश्चंस देख लीजिए भैया आपके सामने। न्यूट्रॉन तारे जिनको पल्सर कहते हैं, के सिकुड़ने से बना असीमित घनत्व का द्रवयुक्त पिंड जो किसी प्रकार के विकिरण को बाहर नहीं जाने देता, क्या कहलाता है? उसे हम ब्लैक होल कहते हैं। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट होगा। बेंगुला धारा किस महासागर की शीतल धारा है? जल्दी से बताइए। बेंगुला, सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? दक्षिण अटलांटिक महासागर। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट करेक्ट हो जाएगा। और एक ठंडी जलधारा है जो दक्षिण से उत्तर की ओर अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिमी तट के किनारे पर बहती है। मशरूम चट्टान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जल्दी से बताइए। सही आंसर हो जाएगा आपका मरुस्थलीय स्थलाकृति से। पहला ही ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट। गिर नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? सिंपल सा क्वेश्चंस बता सकते हो। गिर गुजरात में है भाई। चौथा ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्त पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? शिपकिला, ये एक हिमाचल प्रदेश में है। शिपकिला दर्रा जो है वो उत्तराखंड में नहीं है, ये हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अर्थव्यवस्था के क्वेश्चंस देख लीजिए भैया। निम्नलिखित में से किसे मानव विकास सूचकांक में शामिल किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका वास्तविक प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशता, वयस्क साक्षरता, ये सभी को जो है वो मानव विकास सूचकांक में जो है वो शामिल किया जाता है। ठीक है, इन तीनों आयामों का प्रयोग जो है वो मानव विकास सूचकांक निकालने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस, भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण कौन करता है? बढ़िया क्वेश्चंस, जल्दी से बताओ। तो भारत में मौद्रिक नीति का जो निर्धारण है वो किसके द्वारा किया जाता है? आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। दूसरा तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रत्यक्ष कर कौन सा है? बढ़िया क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कर। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? जल्दी से बताओ कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यक्ष कर है। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आयकर। आयकर यानी कि इनकम टैक्स, ये जो है वो एक प्रत्यक्ष कर है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सी आयकर की गणना के लिए कुल आय में से कटौती नहीं है?
तो सही आंसर हो जाएगा आपका व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज। व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज आयकर की गणना के लिए कुल आय में से कटौती नहीं है, अर्थात आयकर की गणना करते समय व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज को घटाया नहीं जाता, जबकि अन्य सभी को घटाया जाता है। शेष बची आय पर ही आयकर देना पड़ता है। समझ रहे हैं? निम्नलिखित में से कौन सा बैंकों के राष्ट्रीयकरण का लक्ष्य नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका बैंकिंग कारोबार का संकेंद्रण। ये बैंकों के रा-, राष्ट्रीयकरण यानी कि नेशनलाइजेशन का कोई भी लक्ष्य नहीं है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अब आप लोगों के संविधान के क्वेश्चंस। भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? बेहतरीन क्वेश्चंस, जल्दी से बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा आपका बलवंत राय मेहता, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान में संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? बढ़िया क्वेश्चंस, जल्दी से बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 368, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। म-, मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है किस प्रक्रिया के द्वारा? संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। संविधान सभा द्वारा संविधान को कब पारित किया गया? बढ़िया क्वेश्चंस, जल्दी से बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। पारित यानी कि अंगीकृत की बात हो रही है, लागू की बात करें तो 26 जनवरी 1950, दोनों ही डेट अलग है, ध्यान रखना। लास्ट क्वेश्चंस के भारत की संसद द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम कब लागू किया गया? इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस UPSSSC PET के एग्जाम के लिए। दूसरा PRACTICE SET भी आएगा, क्योंकि मैं पीईटी के लिए डेली दो PRACTICE SET प्रोवाइड करवाऊंगा, क्योंकि इसलिए इसमें जो है वो, अ, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि जीके के कोई कई पॉइंट हैं तो वीडियो लंबी हो रही है। अगर मैं एक ही वीडियो में सभी कुछ बता दूंगा तो ये वीडियो लगभग आधे घंटे के आसपास पहुंचेगी, तो आप लोग जो है वो ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाओगे, इसलिए 10-15 मिनट की मैं वीडियो रख रहा ताकि आप लोगों का अच्छे से काम हो सके। दूसरी वीडियो भी प्रोवाइड करवाऊंगा, उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी यार इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।